केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण 1 फरवरी 2024 को छठी बार बजट पेश करेंगी। निर्मला सीतारमण मोदी सरकार के दूसरे कार्यकाल का आखिरी बजट पेश करने वाली हैं, क्योंकि उसके बाद देश भर में लोकसभा चुनाव होने वाले हैं। ऐसे में सरकार अपने वोट बैंक को भुनाने, खासकर सैलरी क्लास के लिए कई ऐलान कर सकती है। सरकार नौकरी पेशा के लिए स्टैंडर्ड डिडक्शन बढ़ा सकती है। नौकरी पेशा टैक्स पेयर्स उम्मीद कर रहे हैं कि सरकार स्टैंडर्ड डिडक्शन को पचास हजार रूपए से बढ़ाकर एक लाख रुपए कर दे, ताकि उनके हाथ आने वाला पैसा थोड़ा बढ़ सके और उन्हें बढ़ती महंगाई से निपटने में मदद मिल सके। हालांकि वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने कहा है कि बजट में कोई भी बड़ी घोषणाएं नहीं की जाएंगी, लेकिन सरकार अपने वोट बैंक के लिए कुछ खास घोषणाएं जरूर कर सकती है। इनकम टैक्स एक्ट के तहत नौकरी करने वाले लोगों को एक खास राहत मिली हुई है। पेंशन पाने वाले लोग भी इसका फायदा उठा सकते हैं। इसे स्टैंडर्ड डिडक्शन कहा जाता है। इसमें एक निश्चित अमाउंट नौकरी करने वाले व्यक्ति की टैक्सेबल इनकम से घटा दिया जाता है। इससे नौकरी पेशा की टैक्सेबल इनकम घट जाती है, जिससे उनकी टैक्स लायबिलिटी यानी देने वाला टैक्स भी कम हो जाता है। स्टैंडर्ड डिडक्शन के लिए पचास हजार रुपए का अमाउंट तय है। इसका फायदा सभी टैक्स पेयर्स को और पेंशनर्स को मिलता है। सरकारी और प्राइवेट नौकरी करने वाले टैक्स पेयर्स इसका फायदा उठा सकते हैं। सेल्फ एम्प्लॉयड टैक्स पेयर्स को स्टैंडर्ड डिडक्शन का फायदा नहीं मिलता है। इसी तरह कारोबार करने वाले टैक्स पेयर्स को भी यह राहत नहीं मिल पाती है। इनकम टैक्स एक्ट 1961 के सेक्शन 16 के तहत स्टैंडर्ड डिडक्शन दिया जाता है। खास बात यह है कि टैक्स पेयर्स की एनुअल इनकम कम हो या ज्यादा, उन्हें एक निश्चित अमाउंट ही डिडक्ट करने की इजाजत है। इसलिए कम इनकम वाले टैक्स पेयर्स को इससे काफी राहत मिलती है। स्टैंडर्ड डिडक्शन की शुरुआत 1974 में हुई थी, लेकिन बाद में इस प्रावधान को खत्म कर दिया गया था। Union budget 2018 में इसे फिर से शुरू किया गया था। अब तक स्टैंडर्ड डिडक्शन का फायदा सिर्फ उन टैक्स पेयर्स को मिलता था जो इनकम टैक्स की ओल्ड रिजीम का इस्तेमाल करते थे। अब इसका लाभ वैसे टैक्स पेयर्स भी उठा सकते हैं जो इनकम टैक्स की नई रिजीम का इस्तेमाल करते हैं। इसका ऐलान 1 फरवरी 2023 को पेश बजट में किया गया था।